Welcome back to my channel. तो आज की हमारी मज़ेदार रेसिपी है वेज अंडा करी, जिसे हम बनाने वाले हैं बिना अंडे के पनीर और आलू के साथ, जो कि बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग सब्जी है। अगर कुछ स्पेशल बनाने का मन करे तो इसे ज़रूर से आप ट्राई कीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने 200 ग्राम पनीर ले लिया है और इसे कद्दूकस कर लिया है और इसकी बाइंडिंग के लिए हम इसके साथ आलू भी कद्दूकस कर लेंगे। आलू जो है ये मैंने बॉईल कर लिए हैं, दो आलू लिए हैं मैंने। तो यहाँ पे हम डेढ़ आलू को ही कद्दूकस करेंगे। तो ये देखिए, बाइंडिंग और टेस्ट दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आलू। तो अगर हम आलू ऐड करेंगे तो हमारा जो पनीर है इसमें अच्छी सी बाइंडिंग और अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। तो ये देखिए, यहाँ पे एक आलू मैंने कद्दूकस कर लिया है और दूसरा आलू मैंने पूरा नहीं डाला है इसमें, यहाँ पे मैंने आधा ही आलू ऐड किया है, तो डेढ़ आलू मैंने ले लिया है। इसी के साथ यहाँ पे आधा चम्मच नमक मैंने ऐड किया है, दो टेबल स्पून मैदा और दो टेबल स्पून यहाँ पे कॉर्नफ्लोर लिया है, जिससे कि ये जो हमारे अंडे हैं ये अच्छे से इसकी बाइंडिंग हो जाए। साथ ही में देखिए एक मीडियम साइज़ का टमाटर और एक प्याज करी के लिए पका दिया है, इसे हम ठंडा होने रख देते हैं। साथ ही में देखिए कितना अच्छा डो रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे कि इसके दो पोर्शंस रेडी करेंगे। येलो पोर्शन के लिए यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी मैंने ले ली है, जिससे एक नेचुरल येलो कलर हमें मिल जाए। तो ये देखिए यहाँ पे अंडे के अंदर का येलो पोर्शन बनाने के लिए हम इसके छोटे-छोटे से बॉल्स बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये साइज़ मैंने बनाया है और बाकी भी मैंने रेडी कर लिए हैं। अब जो हम ऊपर का वाइट पोर्शन होता है उसे रेडी करेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा बड़ा मैंने पेड़ा ले लिया है। अब हम इसे हाथों की हेल्प से देखिए ऐसे धीमे-धीमे प्रेस करते जाएंगे और इसे स्प्रेड करेंगे, फैलाते जाएंगे। यहाँ पे अब हम बीच में ये सेट करेंगे हमारा जो ये येलो पोर्शन है और इसे ऐसे क्लोज़ कर देंगे। तो ये बहुत ही ईजीली आसानी से आप ये बना पाएंगे। इसे शेप दे दीजिएगा। देखिए कितने फटाफट से जल्दी से बन गया है। तो ये एग बनाने में आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। तो इसी प्रकार से हम बाकी के भी हमारे जो अंडे हैं ये बना लेते हैं, I mean to से वेज अंडे। तो ये देखिए यहाँ पे बहुत ही अच्छा सा ये जो अंडे हैं, देखिए ऐसा लग रहा है कि रियल बॉयल ओरिजिनल वाले हैं, बॉयल करके हमने रखे हैं। तो देखिए यहाँ पे हम एक घोल बना लेते हैं। दो टेबल स्पून मैंने मैदा ले लिया है और इसका एक फ़ाइन घोल मैंने बना लिया है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं है, ये बाइंडिंग के लिए है। तो चलिए अब हम क्या करते हैं कि ये जो हमारे अंडे हैं ये हम फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये जो अंडे हैं ये मैंने फ्राई किए हैं। इसको आप जो स्लरी हमने घोल बनाया है उसे डिप करके यहाँ पे हम इसे फ्राई कर रहे हैं। तो जो हमारे अंडे हैं ये फटेंगे नहीं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप मैदे का घोल बना के इसे कोटिंग दे दीजिए। तो यहाँ पे हम धीमी धीमी आंच पे इसे फ्राई करेंगे ताकि ये जो हमारे आलू और पनीर है ये बहुत अच्छे से कुक हो जाए और ऊपर से बहुत ही अच्छा गोल्डन सा कलर हमें मिल जाए। तो यहाँ पे जो हमारे वेज एग्स हैं ये परफेक्टली कुक हो चुके हैं, फ्राई हो चुके हैं, तो हम निकाल लेते हैं इसे। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई को अच्छे से वॉश कर लिया है, आप अगर चाहें तो उसी कढ़ाई में बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑयल ले लिया है चार बड़े चम्मच और इसी के साथ ये जो हमने मसाला रखा हुआ था ठंडा होने के लिए प्याज टमाटर भून के, ये ठंडा हो चुका है। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके हम इसे अच्छे से पीस लेंगे, जिससे कि हमारी ग्रेवी है जो करी है बहुत ही अच्छी और थिक बनेगी। तो जैसे ही हमारा ऑयल थोड़ा गर्म होता है, मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और दो तेज़पत्ते ऐड किए हैं। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। हम अदरक लहसुन के पेस्ट को एक मिनट तक कुक कर लेंगे और जैसे ही इसका कच्चापन निकल जाए, हमने जो ये पेस्ट बनाया था टमाटर और प्याज का, ये हम ऐड करेंगे। भुने हुए टमाटर और भुने हुए प्याज की जो करी बनती है बहुत ही टेस्टी और थिक बनती है। तो आप जो भी सब्ज़ी में चाहें इसे ऐड कर सकते हैं। मैं मोस्टली भुन के ही ग्रेवी बनाती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे ढक दिया है। सात से आठ मिनट तक हम इसे धीमी आंच पे कुक करेंगे। तो देखिए जो ऑयल है ये ऊपर आ चुका है। It means जो हमारा मसाला है ये बहुत अच्छे से कुक हो चुका है। वैसे भी हमने प्याज और टमाटर को पहले ही कुक कर लिया था। तो देखिए बहुत ही जल्दी पाँच सात मिनट के अंदर ही सारा ऑयल जो है ये ऊपर आ चुका है। मैंने इसे दो मिनट और कुक कर लिया है। तो देखिए आप कलर इसका बहुत चेंज हो चुका है और सारा ऑयल जो है ये ऊपर आ चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, हमारे सूखे जो मसाले हैं, हल्दी पाउडर मैंने ले लिया है। इसी के साथ यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर हम ऐड करेंगे। हाफ टेबल स्पून मैंने ऐड किया है, आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही हम ऐड करेंगे नमक। तो मैंने हाफ टेबल स्पून नमक ले लिया है और इससे हम अच्छे से भून लेंगे दो मिनट के लिए। तो हमारा जो मसाला है बहुत अच्छे से रेडी हो जाएगा। और यहाँ पे मेरे साथ छोटी सी एक गड़बड़ हो चुकी है। धनिया पाउडर और गरम मसाला भी मैंने ऐड किया है half half table spoon, but वो रिकॉर्ड नहीं हो पाया है, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ। इसी के साथ ही यहाँ पे मैंने धनिया पत्ता ऐड किया है ढेर सारा और यहाँ पे एक गिलास मैंने पानी ऐड कर लिया है ग्रेवी के लिए। तो अब हम इसे कुक होने देते हैं दो से तीन मिनट तक और इसमें दो से तीन मिनट में ही अच्छे से बॉईल आ जाएगा। तो हमारे जो ये एग्स हैं, वेज एग्स, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो देखिए ये बहुत ही अच्छे से हमारी जो ग्रेवी है ये उबल चुकी है। तो यहाँ पे जो पनीर और आलू वाले हमने अंडे बनाए हैं, वेज अंडे, वो हम इसमें ऐड करेंगे और इसे कुक नहीं करना है, सिर्फ एक मिनट तक पकाना है और ये डिलीशियस सी वेज अंडा करी रेडी है। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो please do like, share and subscribe to my YouTube channel. प्यार से बनाइए, मज़े से खाइए।